इस वीडियो में हम लोग social Science की चैप्टर 24 को पढ़ने वाले हैं, जिसका टॉपिक है our Urban Government। इसे जस्ट पहले वाले चैप्टर यानी कि चैप्टर 23 में हमने रूरल गवर्नमेंट के बारे में पढ़ा था, जिसमें कि हमने पंचायती राज के कॉन्सेप्ट के बारे में जाना था। पंचायती राज के अंदर में बहुत सारे सेल्फ गवर्निंग बॉडीज आते हैं और उनका काम होता है कि गाँव में एडमिनिस्ट्रेशन को मैनेज करके रखना। उसी तरीके से शहरों के एडमिनिस्ट्रेशन को मैनेज करने के लिए जो सेल्फ गवर्निंग बॉडीज़ होता है उनके बारे में हमें चैप्टर 24 में डिटेल में बताया गया है। इससे पहले मैंने DAV class 6 के लिए जितने सारे वीडियोस बनाए हैं सभी आपको SUBJECT वाइज PLAYLIST में मिल जाएंगे। आप वहां पे जाके कभी भी उन वीडियोस को देख सकते हो, उनको देखना, और अगर आपके लिए वो हेल्पफुल लगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह DAV class 6 के लिए वीडियोस आते रहते हैं। हमारे Urban Government को समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि हमारे रूरल एरियाज़ में और हमारे अर्बन एरियाज़ में क्या-क्या डिफरेंसेस है। अगर हम लोग गांव की बात करें, हमारे रूरल एरियाज़ की अगर बात करें तो वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत कम होता है, और अगर हम लोग शहरों की बात करें, हमारे अर्बन एरियाज़ की बात करें तो वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होता है। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि गांव से बहुत सारे लोग माइग्रेट होके शहर में जाके शिफ्ट हो जाते हैं, क्योंकि शहरों में अपॉर्चुनिटी ज़्यादा उनको मिलता है, नौकरी ज़्यादा मिलती है, क्योंकि शहरों में बहुत बड़े-बड़े फैक्ट्रीज होते हैं, बहुत बड़े-बड़े मिल्स होते हैं, इसीलिए सब लोग वहाँ जाके शिफ्ट हो जाते हैं। और इस केस में क्या होता है कि सबको क्लीन ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करवाना, उसके बाद ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी सबके लिए प्रोवाइड करवाना, electricity, health care facility, food provide करवाना, ये सब थोड़ा सा चैलेंजिंग काम हो जाता है। और इन सबको मैनेज करने का काम डिफरेंट सेल्फ गवर्निंग बॉडीज़ करती है, जिसमें कि सबसे पहला है नगर पंचायत, उसके बाद दूसरा है म्यूनिसिपल काउंसिल, और उसके बाद तीसरा है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन। तीनों का एक ही काम है, लेकिन तीनों अलग-अलग टाइप के सिटीज़ में काम करते हैं। अर्बन एरिया मेनली तीन टाइप का होता है। सबसे पहला जो टाइप है उसको हम लोग बोलते हैं semi urban area. Semi urban area ऐसा एरिया होता है जो कि रिसेंटली गांव से डेवलप होके धीरे-धीरे शहर जैसा बनते जा रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं सेमी अर्बन एरिया। जैसे होता है ना कि कोई गांव था, वहाँ से कोई बड़ा हाईवे गुजर गया तो वो शहर जैसा बन गया, थोड़ा सा डेवलप हो गया, वहाँ पे बहुत सारा दुकान खुल गया। तो ऐसा एरिया को मैनेज करने का काम होता है नगर पंचायत का। उसके बाद दूसरा जो अर्बन एरिया होता है वो होता है ऐसा अर्बन एरिया जिसका पॉपुलेशन 20,000 से 10 लाख के बीच हो, और ऐसे सिटीज़ को, ऐसे अर्बन एरियाज को मैनेज करने का काम करता है हमारा म्यूनिसिपल काउंसिल। उसके बाद ऐसा अर्बन एरिया, ऐसा सिटीज जिसका पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा हो, 10 लाख से ज़्यादा हो, जैसे कि दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, चेन्नई, कोलकाता, कानपुर, ये सब बहुत बड़े-बड़े सिटीज़ हैं। और इनको मैनेज का, इनको मैनेज करने का काम कौन करता है? Municipal corporation. तो यहाँ तक बेसिक जितना था मैंने समझा दिया। अब इसको लाइन बाय लाइन हम लोग रीड कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा है we all know that city life and the village life are quite different from each other. शहर का जीवन जो होता है और गांव का जीवन दोनों एक दूसरे से बहुत अलग होता है।
The cities are more populated, cities बहुत ज़्यादा पॉपुलेटेड होता है देन द विलेजेस, गांव से ज़्यादा पॉपुलेटेड होता है। एज ए रिजल्ट, जिसके कारण क्या होता है, those who have to look after the management of the cities, जिनको सिटी का मैनेजमेंट देखना होता है, सिटी का पूरा मैनेजमेंट, पूरा बागडोर जिनके हाथ में होता है, उनको क्या क्या करना पड़ता है, have to make adequate provision for drinking water, electricity, transport, health care centre and hospital. इन सारे चीज़ों का ध्यान उनको बहुत अच्छे से रखना पड़ता है, किसी चीज़ का कमी ना हो जाए उनको ये बात का ध्यान रखना पड़ता है। In addition to the above, इसके अलावा और भी और कुछ भी करना पड़ता है इनको। द बिग मार्केट्स, बहुत बड़े बड़े जो मॉल होते हैं उनको मैनेज करना, मिल्स को मैनेज करना, प्रोडक्शन सेंटर अगर कोई फैक्ट्री है उसको मैनेज करना जो कि सिटीज़ में है, ये भी काम उन्हीं का होता है। More and more people are migrating from the rural to urban areas, making cities overcrowded. बहुत सारे लोग जो रूरल एरिया से अर्बन एरिया माइग्रेट होके आ रहे हैं, उसके कारण से सिटी ओवर क्राउडेड हो जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा ही भीड़ हो जाता है इसमें। This leads to greater strain, इसके कारण बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है किस पे, on the provision of civic amenities, जितना भी फैसिलिटीज़ है लोगों के लिए उस पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है। The responsibility of providing the amenities, amenities का मतलब होता है फैसिलिटी, उसको प्रोवाइड करने का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, एंड देयर मेंटेनेंस, और उसको मेंटेनेंस करने का काम जो होता है, is entrusted to urban self governing bodies. ये सब किसके अंडर में होता है, अर्बन सेल्फ गवर्निंग बॉडीज के अंडर में होता है, जिसके बारे में हमने यहाँ पे देखा, एक है नगर पंचायत, एक है म्यूनिसिपल काउंसिल और एक है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, ये तीनों है। It would be useful to study how these bodies are composed and how they perform the various function. अब हम लोग ये स्टडी करेंगे कि ये जो तीनों सेल्फ गवर्निंग बॉडीज है ये कैसे बनता है और इसका काम क्या-क्या होता है। आगे यहाँ पे लिखा है the seventy fourth amendment act of 1992। 1992 में एक अमेंडमेंट हुआ था। अमेंडमेंट का मतलब होता है बदलाव। हमारे संविधान में एक बदलाव हुआ था जिसमें कि सेल्फ गवर्निंग बॉडीज जो कि सिटीज़ में काम करेगा उसके बारे में लोगों को इंट्रोड्यूस किया गया था, और उसी समय म्यूनिसिपल काउंसिल, नगर पंचायत, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का कॉन्सेप्ट आया था। They are nagar panchayat for semi urban area, semi urban area के लिए नगर पंचायत बनाया गया था, which are gradually developing into cities, जो कि गांव से धीरे धीरे सिटीज़ बन रहे होते हैं, उसको हम लोग सेमी अर्बन एरिया बोलते हैं। म्यूनिसिपल काउंसिल और नगर परिषद दोनों एक ही चीज़ का दो नाम है, म्यूनिसिपल काउंसिल और नगर परिषद for cities with population between 20,000 to 10 lakh. और ऐसा सिटीज जिसका पॉपुलेशन 20,000 से 10 लाख तक है उसके लिए म्यूनिसिपल काउंसिल को इंट्रोड्यूस किया गया था।
And municipal corporation for big cities like Delhi, Mumbai, Chennai, Kolkata, Kanpur etcetera. और बड़े सिटीज़ के लिए म्यूनिसिपल काउंसिल, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को इंट्रोड्यूस किया गया था, where the population is more than 10 lakh. और ये सब जो सिटीज़ है यहाँ का पॉपुलेशन 10 लाख से हमेशा ज़्यादा होता है। आगे यहाँ पे लिखा है the urban local bodies popularly known as municipalities. और जो अर्बन एरिया में सेल्फ गवर्निंग बॉडी होता है उसको हम लोग म्यूनिसिपैलिटी बोलते हैं। Are elected by the people directly through regular election. और इसमें जो मेंबर होते हैं उनको चुनने का काम इलेक्शन के थ्रू होता है, लोग डायरेक्टली वोट करके उनको चुनते हैं। Members elected in this way are called municipal councillors. और जो मेंबर चुने जाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, म्यूनिसिपल काउंसलर बोलते हैं। Each city is divided into wards. Cities को हम लोग डिवाइड कर देते हैं अलग-अलग वार्ड में। आप भी रहते हो जहाँ पे, आप अपने पापा से पूछना कि आप लोग किस वार्ड में रहते हो, तो आपको बताया जाएगा कि आप वार्ड नंबर समथिंग, वार्ड का नंबर होता है, जैसे कि वार्ड नंबर 9, वार्ड नंबर 10, ऐसे करके होता है। तो आपका जो भी सिटी में आप रहते हो या जो भी गांव में भी अगर आप रहते हो तो आपका एक वार्ड होगा पर्टिकुलर। तो उस वार्ड, उसी तरीके से पूरे सिटी को अलग-अलग वार्ड में डिवाइड कर दिया जाता है। The number of ward depend upon the population of the particular city और टाउन। और उस सिटी का या उस टाउन का जो भी पॉपुलेशन होता है ना, उसी के हिसाब से नंबर ऑफ वार्ड्स भी होता है। जैसे कि पॉपुलेशन ज़्यादा है तो नंबर ऑफ वार्ड्स भी ज़्यादा होगा, पॉपुलेशन कम है तो नंबर ऑफ वार्ड्स भी कम होगा। If a city has large population then the number of wards is more. अगर लार्ज पॉपुलेशन होता है तो बहुत ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है सिटी को, मतलब बहुत ज़्यादा वार्ड्स उसमें हो जाते हैं। The voter select one representative for each ward for a period of 5 years. और जो वोटर्स होते हैं, जो मतदाता होते हैं, हर एक वार्ड से एक एक रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, उनको हम लोग वार्ड मेंबर बोलते हैं। जैसे कि मान लेते हैं एक सिटी को 10 पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, 10 अलग-अलग वार्ड बन गया। हर एक वार्ड में अलग-अलग, अलग-अलग इलेक्शन होता है और हर इलेक्शन में एक लोग जीत के निकलता है, उसको हम लोग वार्ड मेंबर बोलते हैं। The age to become a member can not be less than 21 years. और वार्ड मेंबर कौन बन सकता है? जिसका एज 21 ईयर से ज़्यादा हो, उससे छोटा कोई नहीं बन सकता है। Some wards are reserved for schedule caste, schedule tribe and other backward classes. और कुछ वार्ड का मेंबर वही बन सकता है जो कि इन सारे कैटेगरीज से आता है। ऐसा रिजर्वेशन इसीलिए किया जाता है ताकि सभी लोगों को बराबर मौका मिले, हर कैटेगरी के लोग एडमिनिस्ट्रेशन में काम कर सकें। 1/3 seats in each municipality are reserve for women. और वुमेन के लिए भी रिजर्व किया जाता है, जैसे कि इन लोगों के लिए रिजर्व किया जाता है बैकवर्ड क्लासेस के लोगों के लिए, उसी तरीके से वुमेन के लिए भी रिजर्व किया जाता है 1/3, मतलब एक तिहाई, 33% वुमेन ही होंगी हमेशा हर एक म्यूनिसिपैलिटी में। अब हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले लोकल गवर्निंग बॉडी जिसका नाम है नगर पंचायत। नगर पंचायत जो है सेमी अर्बन एरियाज को मैनेज करने का काम करता है। यहाँ पे लिखा है towns which are smaller than a city But bigger than a village have nagar panchayat. ऐसा टाउन जो कि सिटी से स्मॉल होता है, सिटी से छोटा होता है, लेकिन विलेजेस से बड़ा होता है, उसको मैनेज करने का काम नगर पंचायत करता है। It is the smallest local body in urban area. Urban area में सबसे निचला स्तर पे जो लोकल गवर्निंग बॉडी होता है वो नगर पंचायत ही है। The number of members depend upon the population of the town. Nagar panchayat में कितने मेंबर होंगे ये किस पे डिपेंड करता है कि टाउन का पॉपुलेशन कितना है। पॉपुलेशन ज़्यादा होगा तो नगर पंचायत में मेंबर्स भी ज़्यादा होंगे। The chairperson of nagar panchayat is elected directly by the people. लोग चेयरपर्सन जो कि नगर पंचायत का हेड होता है उसको डायरेक्टली लोग ही चुनते हैं वोट करके। And the vice chairperson is elected by the members themselves. और जब वाइस चेयर चेयरपर्सन बनता है, चेयरपर्सन के बदले में अगर चेयरपर्सन एब्सेंट हो तो वाइस चेयरपर्सन काम करेगा ना, तो वाइस चेयरपर्सन को लोग नहीं चुनते हैं, नगर पंचायत का जो मेंबर होता है वही लोग मिलके वाइस चेयरमैन को चुन लेते हैं। अब देख लेते हैं कि नगर पंचायत का फंक्शन क्या क्या है, इस मतलब इसका काम क्या क्या होता है। यहाँ पे लिखा है the prime functions of nagar panchayat are, सबसे पहला है टू सॉल्व लोकल प्रॉब्लम्स, जो लोकल एरिया में प्रॉब्लम्स होता है उसको सॉल्व करना, and to provide better living condition, और लोग अच्छे से रह सके उसके लिए जो भी फैसिलिटी होगा वो इसका प्रोवाइड करवाने का काम है। इसका दूसरा पॉइंट लिखा है to provide civic amenities like water and electricity. Water provide करना सभी लोगों को साफ पीने का पानी और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करवाना इनका काम है। इनका जो दूसरा काम है वो है to ensure sanitation, hygiene and health care facility. शहर में साफ सफाई बना के रखना और उसके बाद लोगों के लिए हेल्थ केयर फैसिलिटी भी प्रोवाइड करवाना, यानी कि हॉस्पिटल्स प्रोवाइड करवाना भी इनका काम है। उसके बाद इनका अगला काम है to maintain parks, primary schools and public building. अगर कोई पार्क है शहर में या प्राइमरी स्कूल है या कोई पब्लिक बिल्डिंग है, उसको मैनेज करने का काम, उसका मेंटेनेंस का काम भी इन्हीं का होता है। उसके बाद to keep record of birth and death. अगर कोई मरता है या किसी का जन्म होता है तो उसका जो रजिस्ट्रेशन होता है उसका भी रजिस्ट्रेशन करने का काम नगर पंचायत का ही होता है। अब नगर पंचायत जब इतना सारा काम करवाता है तो इसको ये सब करवाने के लिए फंड भी तो चाहिए, पैसा भी तो चाहिए। तो इसका सोर्स ऑफ इनकम क्या है उसी के बारे में हमें यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे लिखा है nagar panchayat gets fund through taxes like water tax, octroi. Octroi क्या होता है उसके बारे में हमें डू you know में बताया, अभी हम लोग समझेंगे। House tax, vehicle tax, building tax and rent from municipal building. अब देखो यहाँ पे क्या क्या है। वाटर टैक्स, जैसे कि घर में, शहर में घर घर पे पानी पहुंचाया जाता है तो उसके बदले में लोग पैसे देते हैं। उसके बाद हाउस टैक्स, अगर कोई घर बना के रखा है शहर में तो उसको भी टैक्स जमा करना पड़ता है समय समय पर। उसके बाद व्हीकल टैक्स, अगर कोई बाइक चलाता है रोड पे तो उसके लिए भी टैक्स उसको जमा करना पड़ता है। उसके बाद बिल्डिंग टैक्स, अगर आप किसी पब्लिक एरिया में बिल्डिंग बना के रखे हो, बहुत बड़ा बिल्डिंग है, शॉपिंग मॉल है, तो उसके लिए भी आपको टैक्स जमा करना पड़ता है। उसके बाद रेंट फ्रॉम म्यूनिसिपल बिल्डिंग, अगर कोई सरकारी बिल्डिंग है जो कि म्यूनिसिपैलिटी के अंदर है तो वो क्या करती है कि उस बिल्डिंग को रेंट पे लगा देती है और उसके बदले में जो पैसा मिलता है इन सारे पैसों को ऐड करके वो डेवलपमेंट का काम करती है, जो कि हमने ऊपर पढ़ा। But most of the money comes from the financial assistance from the state government in the form of grant and loans. ज़्यादातर जो पैसा आता है इनके पास वो स्टेट गवर्नमेंट से ही आता है, क्योंकि टैक्स से उतना कलेक्ट नहीं हो पाता है, टैक्स के पैसे से सारा काम हो भी नहीं पाएगा, तो इनको और पैसा चाहिए, तो वो पैसा कहाँ से आता है? स्टेट गवर्नमेंट से आता है। अब देखो स्टेट गवर्नमेंट से जो पैसा आता है वो तो या तो ग्रांट के फॉर्म में आता है या तो लोन के फॉर्म में। ग्रांट का मतलब ये हुआ कि स्टेट गवर्नमेंट ने पैसा मंजूर किया और उस पैसे को भेज दिया, वापस वो नहीं लेगी। अगर लोन लेती है नगर पंचायत तो उसको वापस करना पड़ता है, तो यही बेसिक डिफरेंस है। अब देखो यहाँ पे जो एक टाइप का टैक्स था उसका नाम था ऑक्ट्रोई, उसी के बारे में यहाँ पे डू यू नो में बताया गया है। यहाँ पे लिखा है octroi is a tax levied on goods entering a city. अगर कोई सामान शहर के बाहर से आता है तो जब वो शहर में एंटर करता है ना तो उसको टैक्स देना पड़ता है सामान के मालिक को, उसी को हम लोग ऑक्ट्रोई बोलते हैं। This days it has been abolished in Delhi, Haryana etcetera. और आजकल दिल्ली में अगर सामान लेके जाओगे तो ये टैक्स आपको नहीं देना पड़ेगा, और हरियाणा में भी ये टैक्स आपको नहीं देना पड़ता है। अब जो नेक्स्ट सेल्फ गवर्निंग बॉडी के बारे में हमें पढ़ना है उसका नाम है म्यूनिसिपल काउंसिल। म्यूनिसिपल काउंसिल ऐसे अर्बन एरिया को मैनेज करने का काम करता है जिसका पॉपुलेशन 20,000 से लेकर 10 लाख तक होता है। तो अब हम लोग उसी के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। यहाँ पे लिखा है म्यूनिसिपल काउंसिल और नगर परिषद ये दोनों एक ही चीज़ का दो नाम है। Are also called municipal boards और म्यूनिसिपल कमिटीज़। मतलब एक चीज़ का अब हम लोग के पास चार नाम हो गया। तो अगर कहीं पे म्यूनिसिपल काउंसिल लिखा हो, नगर परिषद लिखा हो, या म्यूनिसिपल बोर्ड लिखा हो, या म्यूनिसिपल कमेटी लिखा हो, सब एक ही चीज़ है। ये सब चीज़ एक ही चीज़ का नाम है। और ये जो इसका काम क्या होता है, ऐसे सिटीज़ को मैनेज करना जिसका पॉपुलेशन 20,000 से 10 लाख के बीच होता है। वही चीज़ लिखा है they are stabilised in the cities with the population between 20,000 to 10 lakh. The number of members vary from 15 to 60। और इसमें जो मेंबर्स होते हैं ना 15 से लेकर 60 तक हो सकते हैं, इसी के बीच होते हैं। And are directly elected by the people for 5 years. और इसको चुनने का काम डायरेक्टली लोग ही करते हैं, डायरेक्टली वोट करते हैं इनके लिए, और जो जो उसमें जीतते हैं, जो जो इलेक्ट होते हैं, उन्हीं को इसका मेंबर माना जाता है। The chairperson is also elected directly by the people. और जो लीडर होता है उसका, जो हेड होता है, उसको भी लोग ही डायरेक्टली चुनते हैं। His terms is for 5 years. और उसका जो टर्म होता है, उसका जो वैलिडिटी होता है 5 साल का होता है। 5 साल के बाद उसको रिटायर कर जाना पड़ता है। द डेप्यूटी चेयरपर्सन, मतलब चेयरपर्सन के बदले में जो एक रहता है, अगर मान लो चेयरपर्सन एब्सेंट है तो उसके बदले में काम करता है डेप्यूटी चेयरपर्सन। तो उसके बारे में लिखा है he is also elected by the elected members. और इनको इलेक्ट करने का काम मेंबर्स करते हैं, जो कि म्यूनिसिपल काउंसिल के मेंबर्स बने होते हैं, वही लोग इसको चुन लेते हैं, लोग नहीं चुनते हैं।
The meetings of municipal council are held regularly and are presided by the chairperson. और इसका जो मीटिंग होता है ये रेगुलर बेसिस पे होता है, जैसे कि वो लोग डिसाइड कर लेते हैं कि अगर हम लोग को मंथली करना है या मंथ में दो बार करना है, वो लोग खुद से डिसाइड कर लेते हैं, जैसा ज़रूरत पड़ता है उस हिसाब से ये लोग मीटिंग करते हैं। और इसको लीड कौन करता है? चेयरपर्सन करता है लीड। चेयरपर्सन कौन है? म्यूनिसिपल काउंसिल का हेड, उसको हम लोग मान सकते हैं। An executive officer who is appointed by the state government, और एक और ऑफिसर को चुना जाता है, अपॉइंट किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, जिसको हम लोग बोलते हैं executive officer, looks after the general administration of the city. और वो सारा काम देखता है, जैसे लिखा पढ़ी का जितना काम है, डॉक्यूमेंटल वर्क जो है वो काम होता है देखने का एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के पास। He acts as a link between the council and the state government. और स्टेट गवर्नमेंट और जो काउंसिल है म्यूनिसिपल काउंसिल, उसके बीच में कम्युनिकेशन करने का काम हमारा एग्जीक्यूटिव ऑफिसर करता है। अब देख लेते हैं कि म्यूनिसिपल काउंसिल का फंक्शन क्या क्या है, यानी कि उसका काम क्या क्या है। यहाँ पे लिखा है with the fast changing life in the cities the function and responsibilities of municipal council are increasing day by day. मतलब इनका काम दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है, इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ता ही जा रहा है। Some of them them are given below. कुछ यहाँ पे दिया गया है जिसमें कि सबसे पहला है it ensures proper supply of drinking water and electricity. मतलब पीने का पानी और इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करना सबका काम है। अभी जो हमने इससे पहले पढ़ा नगर पंचायत, उसका भी पहला काम यही है। म्यूनिसिपल काउंसिल का भी पहला काम यही है, और इसके आगे जो हम लोग पढ़ेंगे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, उसका भी पहला काम यही होगा शायद, हम लोग देखेंगे आगे। उसके बाद इसका दूसरा काम क्या है, it maintains hygienic and sanitary condition. उसमें भी यही चीज़ था सेकेंड पॉइंट में, मतलब साफ सफाई का ध्यान रखना भी इन्हीं का काम होता है। इनका जो तीसरा काम है वो है कंस्ट्रक्शन का। जैसे कि अगर कोई रोड बन रहा है या अगर कोई ब्रिज बन रहा है, अगर कोई मार्केट बन रहा है या वाटर टैंक कहीं पे बन रहा है, कोई पार्क या बच्चों के लिए अगर कोई वेलफेयर सेंटर बन रहा है, तो ये सब बनवाने का काम भी इन्हीं का होता है। नेक्स्ट पॉइंट है it adopts measure to prevent epidemics and other infectious disease. अगर कोई महामारी फैल जाता है तो उसे बचने के लिए जो जो भी उपाय है, जैसे कि अभी कोरोना फैला हुआ है तो इसे बचने का क्या उपाय है, समय समय पर हाथ धोना, मास्क पहन के कहीं पे निकलना, तो ये सब ये सब चीज़ के लिए लोगों को बताना, लोगों को ट्रेन करना, लोगों को समझाना, ये सब भी काम इन्हीं का होता है म्यूनिसिपल काउंसिल का। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है it opens primary school. Primary school भी खोलना इन्हीं का काम है, हॉस्पिटल खोलना, कम्युनिटी सेंटर। कम्युनिटी सेंटर मतलब ऐसा एक बिल्डिंग बनाया जाता है जहाँ पे सभी लोग अपना, जैसे शादी विवाह अगर हुआ सोसाइटी में कहीं पे, तो सबके घर पे तो उतना जगह नहीं होता है सिटी में, तो कम्युनिटी सेंटर बनाया जाता है जहाँ पे सब लोग अपना फंक्शन ऑर्गेनाइज कर सकते हैं कुछ पैसे देकर। उसके बाद शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बनवाना, ये सब भी इन्हीं का काम होता है।
It keeps record of birth and death. किसी का जन्म हो या मृत्यु हो, उसका जो रजिस्ट्रेशन होता है उसका काम भी उस वो करने का काम भी इन्हीं का होता है। अगला जो पॉइंट है वो है it penalises those hawkers and shopkeeper who adulterate eatables and other items. इसका मतलब ये हुआ कि ये उन हॉकर्स और शॉपकीपर मतलब उन दुकानदारों को पेनलाइज करता है, यानी कि उससे पेनल्टी वसूलता है जो कि खाने के सामान में मिलावट करते हैं। जैसे होता है ना, कोई कोई दुकानदार दाल में कंकड़ मिला देता है जो कि दाल के कलर का ही होता है, चावल में वाइट कलर का कंकड़ मिला देता है। अगर वो पकड़ा जाए तो उसको पेनलाइज कौन करेगा, उस पर पेनल्टी कौन लगाएगा, ये काम भी म्यूनिसिपल काउंसिल का ही होता है। अब देख लेते हैं कि म्यूनिसिपल काउंसिल का जो इतना काम होता है उसके लिए जो पैसा चाहिए वो पैसा इसके पास कहाँ से आता है, सोर्स ऑफ इनकम में। यहाँ पे लिखा है the municipal council collect money from various taxes, मतलब जितना भी गवर्नमेंट बॉडी है सबसे पहला उसका इनकम का सोर्स टैक्स ही है, सोर्स जो है टैक्स ही होता है। And get rent from municipal building, अगर सरकारी बिल्डिंग अगर कोई है तो उससे वो उसको वो रेंट पे लगा के उसके बदले में पैसा वसूलता है और उस पैसे से वो डेवलपमेंटल काम करता है। They also receive annual financial grant from the state government, और हर साल हर म्यूनिसिपल काउंसिल को कुछ पैसा मिलता है, मतलब कुछ पैसा फिक्स होता है कि हर साल उसको मिलना ही है, तो उस पैसे को यूज़ करके भी ये सब सारा डेवलपमेंट काम को पूरा किया जाता है। अब आते हैं हमारे थर्ड और सबसे लास्ट टॉपिक पे जो कि है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऐसे अर्बन एरिया को मैनेज करने का काम करता है जहाँ का पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा होता है। तो अब इसके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। यहाँ पे लिखा है अब big cities with large population है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और नगर निगम। इसका दो नाम है, इसको हम लोग या तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बोलते हैं या तो इसको हम लोग नगर निगम बोलते हैं। Since the problems of such cities are more complicated in nature, ऐसे सिटीज़ का जिसका पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होता है यहाँ का प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। And are difficult to solve, और इसको सॉल्व करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। The responsibilities of municipal corporation increases, और इस केस में क्या होता है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाता है। Therefore the day to day work is looked after by various committees consisting of 5 to 12 members headed by a chairperson. और इसीलिए दिन भर का जो भी काम होता है, डे टू डे लाइफ का जो भी काम होता है, उसको सुपरवाइज किया जाता है एक कमेटी के द्वारा, जिसमें कि 5 से लेकर 12 मेंबर होते हैं और उसका एक लीडर होता है जिसको हम लोग चेयरपर्सन बोलते हैं, फ्रॉम अमोंग द मेंबर्स। और ये जो कमेटी बनता है उसी मेंबर में से बनाया जाता है जो मेंबर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के होते हैं। For example the education committee, जैसे कि एक एजुकेशन कमेटी बना दिया गया, इसका काम क्या होगा, education committee look after the primary school, वो प्राइमरी स्कूल का देखभाल करेगा।
Whereas it is the duty of the water supply committee, और एक दूसरा कमेटी जैसे बना दिया जाता है वाटर सप्लाई कमेटी, इसका नाम, इसका काम क्या होगा, जैसा इसका नाम है वही इसका काम होगा, to manage efficient water supply of, uh, efficient supply of drinking water, ताकि ड्रिंकिंग वाटर का सप्लाई में कमी नहीं आए, वो मैनेज करना, करने का काम किसका होगा, वाटर सप्लाई कमेटी का। Municipal corporation is headed by a chairperson who is called a mayor और महापौर। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का जो हेड होता है, जो इसको लीड करने वाला होता है, उसको हम लोग मेयर बोलते हैं, या हिंदी में इसको हम लोग महापौर भी बोलते हैं। The deputy mayor who is elected by the members perform all the functions of the mayor in his absence. और एक डेप्यूटी मेंबर को भी चुना जाता है, जिसको कौन चुनता है, इसी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के मेंबर चुनते हैं। और उन मेंबर को कौन चुनता है, उन मेंबर को तो लोग चुनते हैं डायरेक्टली वोटिंग करके। तो इनके जो मेंबर चुने जाते हैं ना, वही मेंबर लोग मिलके एक और डेप्यूटी मेयर चुन लेते हैं। और उस डेप्यूटी मेयर का काम होता है कि अगर मेयर एब्सेंट है, किसी कारण से मेयर ड्यूटी पे नहीं है, तो उसका सारा काम डेप्यूटी मेयर करेगा। A chief executive officer implements the decision of municipal corporation. और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में जो भी डिसीजन लिया जाता है, एक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर उसको एग्जीक्यूट करने का काम करता है, मतलब उसको इम्प्लीमेंट कर, करने का काम करता है। He is called municipal commissioner. और उस चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को हम लोग क्या बोलते हैं, म्यूनिसिपल कमिश्नर बोलते हैं, जो कि सारे चीज़ को इम्प्लीमेंट करने का काम करता है। He is appointed by the state government. और इसको कौन अपॉइंट करता है, इसको लोग नहीं चुनते हैं, इसको स्टेट गवर्नमेंट भेजती है, स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करके भेजती है। He implements the decision taken by the house and supervises the work of the municipal corporation. Municipal corporation के अंडर में जो भी डिसीजन लिया गया उसको ये अप्लाई करने का काम करता है और उसको सुपरवाइज करने का भी काम करता है, यानी कि वो काम सही से हो रहा है या नहीं, ये भी देख रेख करने का काम एक म्यूनिसिपल कमिश्नर का ही होता है। तो अब फाइनली देख लेते हैं कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का फंक्शन क्या-क्या है। यहाँ पे लिखा है important functions performed by the municipal corporation are, सबसे पहला है sanitation and cleanliness including removal of garbage and cleaning the cleaning of drains, मतलब साफ सफाई रखना। उसके बाद जो ड्रेन होता है, ड्रेन यानी कि नाली, नाली का साफ सफाई करवाना भी इन्हीं का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। इनका अगला काम है vaccination and inoculations against disease और एपिडेमिक्स। किसी महामारी से या किसी बीमारी से बचने के लिए जो सुई दिया जाता है, जो वैक्सीन लगाया जाता है, ये लगाने का काम भी इन्हीं का होता है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का ही होता है। यहाँ पे दो वर्ड है वैक्सीनेशन। अब जैसे देखो अभी कोरोना फैला हुआ है, इसका जो दवाई आएगा इससे बचने के लिए अगर वो सबको लगाया जाएगा तो हम लोग बोलेंगे कि वैक्सीनेशन किया जा रहा है।
लेकिन इनोक्यूलेशन क्या होता है? बचपन में जब बच्चा जन्म ही लेता है उसी समय मेडिसिन दिया जाता है उसको, उसको उसी समय सुई लगवाया जाता है। जैसे कि हेपेटाइटिस बी का सुई लगवाया जाता है। आप भी अपने हाथ में यहाँ पे देखना तो आपका अभी भी सुई का मार्क होगा। तो वो सब जो लगवाया जाता है उसको हम लोग इनऑक्यूलेशन बोलते हैं, मतलब टीकाकरण इसका हिंदी होता है। इसका अगला काम है maintenance of hospitals and dispensaries, मतलब हॉस्पिटल को मेंटेन करके रखना, डिस्पेंसरीज को मेंटेन करके रखना भी इन्हीं का काम है। नेक्स्ट है supply of fresh drinking water, सभी को साफ पानी पीने का मिले वो भी मैनेज करने का काम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का ही है। नेक्स्ट है construction and maintenance of roads, bridge, flyover, street, subway, community centre and parks etcetera. ये सब चीज़ का जो मेंटेनेंस होता है, ये सब चीज़ का जो कंस्ट्रक्शन होता है, ये सब काम भी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के अंडर ही आता है। फाइनली सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बिजली सबके पास पहुंचे इसका काम भी, ये काम भी इन्हीं का होता है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का ही।